अक्सर आपने देखा होगा कि हमारे हिंदु धर्में किसी भी शुबकारे से पहले दीपक जलाया जाता है दीपक को पूजा में बहुत ज़्यादा शुब माना जाता है सुभई शाम होने वाली पूजा में भी दीपक जलानी की परंपरा है कहा जाता है दीपक जलाने से तूजा पूरी हो जाती है और काफे शुब भी माने जाती है वास्तो शास्त्र में दीपक जलाने वो से रखने से संभन्द में कई नियम बताए गए है वास्तु शास्त्र में यह भी कहा गया है कि दीपक की लोग किस दिशा में होने पर उसका क्या फल मिलता है वैसे किसी भी शुभ काम से पहले दीपक जलाते समय यह मंत्र जरूर बोलना चाहिए इससे धन धन और मालक्षमी का आगमन होता है चले आपको इस मंत्र के बारे में बताते हैं इक आसान सव पाए और काफी फाइदे मंद हो सकता है इस मंत्र को करने से आरोग यानी अच्छा स्वास्त तो मिलता ही है साथ धन संपत्ति में विवरद्धी होती है लक्षमी भी उसके द्वार पर अपनी दस्तक देती है नेक्स नाएन स्प्रिच्वल से अकाश की रपाट प्राइदे में विवरद्धी है